हेलो स्विमर्स देखे कमेंट आया था जैसे मैं स्विमिंग करता हूं तो एक ब्रीथ में 25-50 मीटर कर लेता हूं तो वही कमेंट आया था कि सर आप इसनी देर तक कैसे ब्रीथ होल्ड कर ले रहे हो उस पे टिप्स तो देखे लॉंगर डूरेशन के लिए अगर ब्रीथ आप प्रोड़ चाह रहे हो तो आप लोग कुछ पॉइंट ध्यान में देना होगा पहला पॉइंट है कि आप लोग को अपने बॉड़ी का सियो टॉलरेंस को बढ़ाना होगा मतलब कि आपकी बॉड़ी में जैसे आप ब्रीथ इन्हेल करते हो ऑक्सिजन गया बॉड़ी में फि बॉड़ी में कैप्चर करके रख सकती है तो इस पे वर्क करना होता है अगर यह आप आपने बैटर कर लिया तो पिर आप ज्यादा देर तक अपने बीथ रोक पाऊगे और इसको रोकने के लिए आप लोग को क्या करना होगा उसके बारे में बात करते हैं तो उसके लिए इस चीज़ पे अच्छा पकड बना लोगे उसमें क्या करना है आप लोग को एक बार बीथ अपने लंग्स में अच्छे से भर लेनी है एड डाउन करना है और मैक्सिमम पहले वहीं खड़े-खड़े रोकने की प्रेक्टिस करनी है अगर आप लोग रोक ले रहे हो ठीक है मालो आप लोग 30 सेगंड तो आप स्विमिंग करते वक्त भी आप लोग 30 सेगंड तक रोग ने की प्रेक्टिस करोगे हाला कि उसमें दिक्कत क्या होगी क्योंकि आप खड़े-खड़े रोक रहे हो मतलब की मसल्स यूज में नहीं है तो मसल्स में oxygen की नीड बहुत कम है ले लेकिन करना है उस चीच को आप लोग को अपनी लिमिट को पुष करना है कि आप कितनी देर तक जा सकते हो स्विमिंग करते हुए एक बार एक ब्रीथ में लेकर उससे क्या होगा उससे आपकी बॉड़ी को धीरे-धीरे पुष मिलेगा उमलाब वह अपनी टॉल्रेंस लिम कर रहोगो और दूसरा चीज यह ध्यान देना है कि जैसे मैं हमेशा बताता हो कि बॉटर बॉटल लेना है अपनी बॉड़ी को हाइड्रेटर रखना है जैसे पानी पीते हो तो क्या है पानी पानी है उसमें भी ऑक्सीजन है तो आपकी बॉड़ी में अगर जा रहा है तो लेके जा रहा है पानी तो फिर आपकी जो मसल्स की ओक्सीजन को जाया देर तक होल्ड करने में आपकी हेल्प करेंगे अगर आपके बॉड़ी हाइड्रेटर है तो तो फिर हमेशा जब भी आप स्विमिंग में कोई भी कोई भी प्रेक्टिस कर रहो माइने नहीं रखता कि साधा पानी चलेगा कोई दिककत नहीं है लेकिन आपको पी पीते रहना है और जिसको क्रैंप अगए रहा रहा है तो इसमें थोड़ा बहुत इलेक्टर राइट डालके उसको ले सकता है और जब भी आप ब्रीथ कंट्रोल करने की प्रेक्टिस कर रहो हो तो हमेशा अपने आपके बोडि को एगदम शांत रखना है माइड को इक्दम शांत रखना है ठीक है माइड मेंना हो तो कुछ सौंग अगर आपका जो फेवरेट हो माइड में उसको गुन गुना आना है ठीक या फिर काउंट करना है 50 से लेके वन तक आप रिवर्स काउंटिंग कर सकते हो तो ये स evac method होते हैं, क्योकि precision, MIND हो रहा है, मलाविके माइं इस पहीं पर हृह यह, कि अगमको आपका है, इस पहीं इस पहीं जा रहा है, माइं आपका है, किसी सॉंंग आ जा रहा है, किसी जोक पर शोर्aters है, किसी आपने रहीं पर गूंब रहा है, तो माइंड को आप आपने अगर डाइवर्ट कर दिया तो फिर वो भी आपको हेल्प करता है तो यह सब कुछ ट्रिक हैं कुछ टिप्स हैं इसको आप ऐसा मान सकते हो जो आपकी ब्रीथ होल्डिंग कैम सिटी को बढ़ा देगा और फिर आप अपनी स्विमिंग और अच्छे लाइक करोगे तो फिर यह ज्यादा लोगों तक पहुच पाएगा यूट्यूब ज्यादा रिकमेंड करेगा इसको इस वीडियो को तो इसी तरह आप लोग जो भी स्विमिंग वीडियो मेरे अच्छी लगती हो इसको लाइक जरूर करा करिए शेयर भी करा करिए और सब्स